जो को diabetes कहते हैं हमारे शरीर में हम जो कुछ भी खाते हैं मैंने आपको कल भी कहा था परसों भी कहा था जो कुछ भी खाते हैं इसमें जो मीठा तक्तो है जिसको हम शुगर कहते हैं अंग्रे섯ीव कहते हैं सुक्रो सोच कहते हैं ऌढ़ सब्सकेदेली तो भोजन के अंदर ये ज्पु कुछ भी के ये शरी और सबसे जली और सबसे आसानी से मुरजा देने वाला पत्रू है आफिस जो कुछ भी खाया शरीर उसको पचाएगा और यह जो कुछ भी पचा हुआ तक तो है यह हमारे रक्त में जाएगा कुछ भी आप खाएंगे शरीर उसका पाचन करेगा पाचन करने के बाद वो आपके रक्त में जाएगा रक्त के अंदर बहुत सारे कौशिकाई कह सकते हैं तो यह जो सहल होते हैं कोशिकाई होती है रख्त के अंदर झिंको ज्यादाइं अच्छी शवदों में है रख्त कोशिका इन ब्लड आई की कुछ इस तरह फे बिनावत होती है जैसे आपके घर का दर्बाधा आपके घर में एक दर्वाजा होता है अगर ये दर्वाजा बंद है तो आप अंदर घर में प्रोवेश नहीं कर सकते आप पहले दर्वाजे के कॉल बेल बजाएंगे घंटी बजाएंगे कोई दर्वाजा फुलेगा फिर अंदर आप प्रोवेश करेंगे तो हमारे रख्त के अंदर जो कोशिकाएं होती हैं, वो ऐसे ही दरवाजे जैसी होती है, सामने रूप से रख्त कोशिकाओं का दरवाजा ऐसे बंद रहता है, रख्त कोशिकाओं का दरवाजा इस तरह से बंद रहता है, अब यह जो हमने कुछ खाया है, खाने के अंदर जो क इस मीथे बत्य को अंदर लाने के लिए एक कैरियर होता है कारियर माने वाहक जैसे घोड़ा है घोड़े पर बैखा हुआ इस जाने वाला एक तो एक कैरियर होता है उसी कैरियर का नाम है इंसुलीं यह इंसुलिन हमारे पेट में छोटी सी ग्रंथी होती है जिसको पेंट्रियास कहते हैं वहां उत्पन में होता है इंसुलिन का काम क्या है कि आपने जो कुछ भी भोजन में खाया है उसमें जो उर्जा तसको है सबसे आसानी से घुलने वाला जैसे ग्रू कोज या सूप्रोज या फ्रक्रोज या शुगर कहें इसको एंसुलिन अपने उपकर बिखा के दर्वाजे कτα लेकर अचाया और इंसुलिन ढर्वाजे के घंटी वह जाता है जैसे धरवाज़ा खुनता है, तो उसका जो शुगर तब तब तो है, वो इंसुलिन के साथ अंदर आगा. अब जब शुगर तब तो इंसुलिन के ऊपर बैठ कर अंदर आ गया, रख्त कोशिकां में, तो ये स्वस्त व्यक्ति के निशानी है। अगर व्यक्ति स्वस्त है, तो उसको इंसुलिन रख्ट के अंदर केरियर के रूप में काम करेगा और अंदर उसकी इनर्जी पहुचाता रहेगा। अगर किसी को डाइबेटीज है तो क्या होता है। जिसको डाइबेटीज है उसका तो इंसुलिन है। वो अपने उपर सुक्रोज या ग्लूकोज या फ्रक्रोज को लेकर दरवाजे तक तो आता है। लेकिन धंटी नहीं बजाता है। आता है फिर वापस चलाएब। तो ऐसी स्थती में क्या होता है कि इंसुलिन के उपर बैठा हुआ जो ग्लूकोज है, सुक्रोज है, फ्रक्रोज है या शुगर है वो ब्लड में ही गूंता रहता है। रट में ही गूंता रहता है। अंदर नहीं जाता है रट कोशिका हुए। तो आप जबी भी रख्ट का परिक्षन कराते हैं तो उसमें शुगर निकलाते हैं क्योंकि वो शुगर इंसुलिन के ऊपर बैठी तो हुई है लेकिन वो अंदर नहीं जा रहे हैं यह पोशिका हुई और इसी इस्तिती को डाइडुटीस कैसे हैं डाइडुटीस का सीधा सा मतलब है कि आपके शरीर में बनने वाली इंसुलिन आपके शरीर के भोजन में से निकलने वाले शरकरा तक्तु को अंदर लेके नहीं जा रहे हैं इसका मतलब यह है कि इंसुलिन या तो आलसी हो गई है या इंसुलिन बनना कम हो गई है जब इंसुलिन आलसी हो जाती है तो डाइबिटीस ठीक होना आसान हो जाता है लेकिन जब इंसुलिन बनना ही कम हो जाती है तो डाइबिटीस का ठीक होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो अगर insulin आलसी हो गई है तो इस आलसी insulin को थोड़ा थेजस्री बनाए इसका आलस से दूर हो जाए इसके शरीर में जो slugish नहीं है ये फ़तम हो जाए ये उद्देश होता है और यendeu insulin बनना अगर बहुत ही कम हो गई है तो insulin जाधा बने इन दोनों ही इस्थिती में जो समझने की बात है वो ये कि किसी के शरीर में इंसुलिन आलसी कम होती है ये एक ही कारण से होती है जिसके शरीर में रक्ट के अंदर कॉलेस्टॉल की मात्रा बढ़ गई हो उसी के शरीर की इंसुलिन आलसी होती है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपके शरीर की इंसुलिन आलसी हो गई है काम बनी कर रही है ठीक से तो उसके शरीर पे कॉलेस्टरॉल बढ़ गया है तो कॉलेस्टरॉल कम करें तो इंसुलिन काम करना शुरू करेंगे तो diabetes ठीक करना है तो सबसे पहले कॉलेस्ट्रॉल कम करना पड़ेगा ये बात सबसे आसान है समझे तो इसलिए diabetes के मरीच को कॉलेस्ट्रॉल की चिंता जादा करनी चाहिए बनिस्वत की शुगर की हम शुगर खाएं कि न खाएं ये इतना महित्वकूर नहीं है जिससे ज़्यादा महित्वकूर है कि आप ऐसा धोजन कभी भी न खाएं जो कॉलेस्ट्रॉल बढ़ाता हो क्योंकि कॉलेस्ट्रॉल के बढ़ने से आपको डाइडिटीज होती है इंसुलिन उससे आलसी हो जाती है काम करने लायक नहीं रहती है बहुत कम ऐसे मरीज होते है जिनकी पैंक्रियास खतम हो जाए या काम बिल्कुल न करे और इंसुलिन बनाना बन कर दे ऐसे बहुत कम मरीज होते है अगर एक लाग मरीजों को हम देखेंगे तो उसमें से आठ या दस मरीज ही ऐसे मिनेंगे जिनकी पैंक्रियास बिल्कुल काम नहीं कर रही है या इंसुलिन बन नहीं कर रही है लेकिन ज्यादा मरीज ऐसे मिलते हैं जिनके इंसुलिन तो बन रही है लेकिन वो एक्टिव नहीं है आलसी हो गई है काम करने में उसको ततपरता नहीं है तो आप उसको थोड़ा तेज बनाएए एक्टिवेट कर दीजे और उसका सबसे सरा लूप आये है कि आपके शरीर में कॉलेस्टरॉल थोड़ा कम कर दीजे तो डाइबिटीज के मरीजों को सबसे ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है इस विशह पर कि उनका कॉलेस्टरॉल कम हो तो खान पान ऐसा रखिए जिसमें कॉलेस्टरॉल कम से कम होता चला जाए अब आप यह पूछेंगे कि कैसे खाए क्या खाए जिससे कॉलेस्टरॉल कम हो जाए तो मैंने आपको कल एक बात बताई थी कि कॉलेस्ट्रॉल कम करना है तो कभी भी डालडा मत खाईए क्योंकि ये डालडा सबसे ज़्यादा कॉलेस्ट्रॉल को बढ़ता है डालडा किसी दी नाम से मिले वो गगन के नाम से मिल सकता है वो बजरेंगवली के नाम से मिल सकता है रूची के नाम से बिन सकता किसी भी नाम से बिन सकता डालड़ा आप समझते हैं वेजी टेबल और वरस्पती घी ये बिल्कुल मत खाईए क्योंकि इसी से कॉलेस्टरॉल पगता है तो ये मत खाईए दूसरी कौन सी चीज ना खाए जिसे कॉलेस्टरॉल पगता है दुनिया में दो ही चीज़े हैं जिन से सबसे जादा कॉलेस्टरॉल पगता है एक तो ये है वनस्पती घी वो किसी भी नाम से मिले और दूसरा है मास वो चाहे पूपडी का हो मुर्गी का हो चाहे मुर्गे का हो बकरे का हो, बकरी का हो, भैस का हो, भैसे का हो, गाय का हो, किसी भी जानवर का मास कॉलेस्टरॉल बढ़ता है, किसी भी जानवर का मास कॉलेस्टरॉल बढ़ता है, इस बात को बहुत ध्यान से आप समझ लीजिए सुन लीजिए, कोई भी जानवर दुनिया में, मास के रूप में अगर खाया जाए तो मनुष्य शरीर के कॉलेस्ट्रोल को सबसे जादा बढ़ता है दूसरा कॉलेस्ट्रोल को बढ़ने वाला जो कारफ है वो है डालडा गरवन रुची सोया यह बनस्पती घी जो अलग अलग नामों से बिखता है तीसरी और एक आखरी चीज है जो कॉल संदगी में किसी से नफरत कर सकते हैं तो रिफाइंट इंसे नफरत करें वो डवल रिफाइंड हो या टिफल रिफाइंड हो या सिंगल रिफाइंड हो किसी भी नाम का रिफाइंड तेल मत खाये कॉलेस्ट्रोल नहीं पढ़ेगा मनस्पती घी मत खाये कॉलेस्ट्रोल न पुरिद्ट